अगर हम लोग बात करते हैं eddy current की, तो ये सब हमने बहुत ज़्यादा डिटेल में पढ़ा होगा। ट्रांसफार्मर की कोर के अंदर eddy current losses कुछ इस तरीके के दिखते हैं और इसका सॉल्यूशन भी हमने देखा था कि भाई अगर हम eddy current losses कम करने हैं तो या तो लेमिनेशन कर दो या फिर क्या करो, हाई resistivity कोर का इस्तेमाल करो। पर अगर मैं आपसे पूछूं कि मैथमेटिकली ये कैसे प्रूव कर सकते हो कि इन दोनों तरीके से फ़ायदा होगा, क्योंकि मैथ्स का अगर फॉर्मूले की बात करें eddy current losses की तो वो होता है के एफ स्क्वायर और बी एम स्क्वायर। यहाँ पे ना तो कहीं थिकनेस को इंट्रोड्यूस कराया जाता है ना ही कहीं resistivity, तो ये हम कैसे डिसाइड करते हैं, तो इसका सॉल्यूशन आज मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे ये जो के ई देख रहे हो ना, इसका यहाँ पे सारा खेल है। के ई का जो वैल्यू होती है वो होती है pi square T square divide by six rho. ना यहाँ पे जो टी देख रहे हो ये है थिकनेस और रो ये है resistivity, यानी कि दोनों चीज़ें पिक्चर में आ गई। ना अब थिकनेस को कम करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, लेमिनेशन करते हैं, और वहीं पर resistivity को बढ़ाने के लिए हम इस्तेमाल करते हैं सिलिकॉन कंटेंट का कोर में, यानी कि कोर के अंदर सिलिकॉन कंटेंट बढ़ा के काम करते हैं। तो इस तरीके से हम लोग eddy current को रिड्यूस करते हैं by increasing, by reducing thickness and by increasing silicon content.